आज की इस वीडियो में हम इंडिया की पांच सबसे बड़ी Train Accident के बारे में बात करने वाले हैं, जो अभी तक इंडिया की सबसे बड़ी Train Accident थी। यह जून 6, 1981 को हुआ था। यह एक पैसेंजर ट्रेन थी। उस टाइम पर ट्रेन बहुत कम हुआ करती थी और लोग बहुत ज़्यादा थे। तो बताया जाता है इस पैसेंजर ट्रेन के ऊपर भी लोग बैठे थे और बॉगी पूरी भरी हुई थी। और जब ट्रेन स्टेशन से निकली तभी बहुत तेज का तूफान आया और जब यह ट्रेन बागरमती रिवर का ब्रिज क्रॉस कर रही थी तो अचानक से नीलगाय आया और लोको पायलट ने इमरजेंसी ब्रेक लगाई। उसी ब्रेक के वजह से ट्रेन स्लिप करा, क्योंकि ऑलरेडी ट्रैक गीला था और 9 में से 7 बॉगी बागरमती रिवर में जाके गिरी। और कहा जाता है इसमें टोटल 800 लोगों की जान गई, जिसमें से कुछ लोगों को तो निकाल लिया गया, उनके बॉडी को तो निकाल लिया गया, लेकिन कुछ लोगों का बॉडी का अभी तक कोई पता नहीं चला। अगर हम दूसरी एक्सीडेंट की बात करें तो यह 20 अगस्त 1995 को हुई थी और यह Train Accident कालिंदी एक्सप्रेस और पुरुषोत्तम एक्सप्रेस के बीच में हुई थी। यह एक्सीडेंट फिरोजाबाद स्टेशन के पास में हुआ था और कालिंदी एक्सप्रेस एक नीलगाय से टकराकर ट्रैक पे रुकी हुई थी। ना ही लोको पायलट ने किसी को इन्फॉर्म करा और ना ही वहां के मेंटेनेंस सर्विस वाले ने किसी को इन्फॉर्म करा। और पुरुषोत्तम एक्सप्रेस 130 के ज़्यादा स्पीड से पीछे से आई और डायरेक्ट उस ट्रेन में टक्कर मारा और इस एक्सीडेंट में टोटल 350 लोगों की जान गई। अगर हम थर्ड एक्सीडेंट की बात करें तो ये वेस्ट बंगाल में हुआ था और यह एक्सीडेंट सिग्नल एरर के वजह से हुआ था। उस दिन कुछ ट्रैक मेंटेनेंस पे चल रहा था। ब्रह्मपुत्रा एक्सप्रेस स्टेशन पे खड़ी हुई थी और उसी लेन से असम एक्सप्रेस बहुत तेजी में आ रहा था और इसका इन्फॉर्मेशन असम एक्सप्रेस के लोको पायलट के किसी ने नहीं दिया, जिसके परिणाम स्वरूप जो असम एक्सप्रेस है उसने डायरेक्ट टक्कर मारा ब्रह्मपुत्रा एक्सप्रेस का। और ये टक्कर इतनी ज़्यादा खतरनाक थी जो बताया जाता है ट्रेन की कुछ बॉगी हवा में उड़ गई थी और इसमें टोटल 285 लोगों की जान गई थी। अगर हम नेक्स्ट Train Accident की बात करें तो ये 28 मई 2010 को हुआ था और ये एक्सीडेंट भी वेस्ट बंगाल में ही हुआ था। और बताया जाता है कि ट्रैक पे या तो किसी ने बॉम्ब लगा दिया था या तो किसी ने तोड़फोड़ करा था और जिसके वजह से ज्ञानेश्वरी एक्सप्रेस का एक्सीडेंट हुआ और इस एक्सीडेंट में टोटल 185 लोगों की जान गई। अगर हम नेक्स्ट एक्सीडेंट की बात करें तो ये आप सभी लोगों को पता है, अभी रिसेंटली ही उड़ीसा के बालासोर में हुआ है और इस एक्सीडेंट में कहा जाता है 300 लोगों की जान गई है और यह एक्सीडेंट एक टेक्निकल इशू के वजह से हुआ था। इस एक्सीडेंट के बारे में आपको ऑलरेडी सब पता है, लेकिन कुछ ऐसी बातें हैं अगर वो आपको नहीं पता है तो मैं बताना चाहता हूँ। इंडिया में पहली बार ऐसा हुआ है जो लोग अपने आप गए थे ब्लड डोनेट करने के लिए, कोई उनको बुलाया नहीं गया था, वह यात्रियों को ब्लड डोनेट करने के लिए खुद गए और खुद से ब्लड डोनेट करके आए। और साथ में ही वहाँ के ग्रामीण लोग, उन्होंने इस पूरे रेस्क्यू में पूरी तरह से अपना योगदान दिया और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सुरक्षित करने में रेस्क्यू टीम की मदद करी। तो यही थे इंडिया के पांच सबसे बड़े Train Accident. मिलते हैं फिर किसी और वीडियोज़ में किसी और टॉपिक के साथ। Bye bye.